नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। गुरुवार के दिन कुछ ऐसी वस्तुएँ होती हैं जो भूल कर भी किसी को नहीं देना चाहिए, नहीं तो दुर्भाग्य आपका पीछा ही नहीं छोड़ेगा। क्योंकि गुरुवार का दिन देवगुरु बृहस्पति ही नहीं बल्कि लक्ष्मीपति यानी माँ लक्ष्मी के पति का दिन है। अब माँ लक्ष्मी तो उनके साथ रहती हैं, तो कुछ ऐसी वस्तु होती है जो भूल कर भी किसी को ना दें, वरना आप जीवन में कभी उन्नति नहीं कर पाएँगे, दुर्भाग्य आपका पीछा नहीं छोड़ेगा। और आपने देखा होगा कई बार बुरा वक्त चलता है तो आप लाख प्रयास कर लो, स्थिति बिगड़ती ही चली जाती है। 24 घंटे लगेगा जैसे परेशानी ही परेशानी है, और तब हम कहते हैं हमारी किस्मत ही बुरी है, लेकिन ये हमारे ही कर्मों का फल हमें मिल रहा होता है। अब गुरुवार के दिन कुछ खास वस्तुएं जो किसी को ना दे, वरना आप पर ये चीज़ें भारी पड़ जाएगी। तो देखिए, गुरुवार के दिन किसी को भी अपने घर में रखा हुआ अनाज नहीं दे। इसीलिए तो बहुत समय पहले की ज्योतिष अगर मान्यता को माने तो गुरुवार के दिन किसी को भीख नहीं देना चाहिए। गुरुवार की कथा में भी है, तो ऐसा दान नहीं, दान आप कर सकते हैं, खाने खिला पिला दें, लेकिन अनाज घर से रखा हुआ आप मत दीजिए। ऐसा करने से घर की बरकत चली जाती है, धीरे धीरे आप कंगाली की ओर बढ़ने लगते हैं। और अगर कुछ देना जरूरी है तो आप बाजार से खरीद कर दीजिए, पर घर के भंडार से अन्न मत दीजिए गुरुवार के दिन, वरना पछताना होगा। दूसरी चीज़ है सोना चांदी। कई बार होता है ना, हम शादी विवाह में अपनों के यहाँ जाते हैं और वहाँ पर जाके हम कुछ ज्वेलरी उन्हें गिफ्ट करते हैं, सोना चांदी। पर याद रखिएगा, गुरुवार के दिन अगर आप सोना चांदी किसी को देते हैं गिफ्ट के ही तौर पर, तो ऐसा होने से खासकर महिलाएँ अगर अपनी गहने दूसरे महिलाओं को गहने दे रही हैं, तो ऐसा करने से खासकर महिलाओं को ज़्यादा बचना चाहिए। अब चूंकि भगवान विष्णु की पत्नी धनलक्ष्मी है, तो इस दिन लक्ष्मी को उनसे दूर नहीं किया जा सकता, इसलिए इस दिन सीधे तौर पर सोना चांदी गुरुवार को किसी को ना दें। काले कपड़े, काला रंग तो वैसे भी किसी को नहीं देना चाहिए, अपशकुन माना जाता है। दोनों ही लोगों को दुर्भाग्य का सामना करना पड़ता है, यानी आप जो दे रहे हैं उनको भी और जो आपको दे रहे हैं उनको भी। तो ऐसे में काला कपड़ा then लेन ना करें, वरना आपका वक्त बुरा शुरू हो जाएगा। तो गुरुवार के दिन कुछ खास चीज़ों का अगर आप ध्यान रखते हैं तो फिर माँ लक्ष्मी भगवान श्री हरि की कृपा बरसती है। हम आपसे विदा लेते हैं। ये तीन चीज़ें हैं जो भूल कर भी किसी को देने से बचें, और हम आपसे फिर मिलेंगे। धन्यवाद।